नमस्ते, हाय अगेन। आपके कहने पर आज का वीडियो हमने हिंदी में बनाया है। आज हम देखने वाले हैं कि एक नवजात शिशु की या newborn baby की मालिश कैसे करनी है। इस वीडियो में जिस बच्चे की मालिश हमने की है उसके माता पिता से स्वीकृति ली गई है। तो चलिए देखते हैं मालिश कैसे करनी है। मसाज शुरू करने से पहले हमेशा अपने बच्चे से परमिशन ज़रूर लीजिए। उसके लिए आई कांटेक्ट बनाइए, आपको पता चल जाएगा। अब हम शुरू करते हैं मसाज। यहाँ मैंने आलमंड ऑयल, बादाम का तेल लिया है। आप तिल का तेल, ऑलिव ऑयल या कोकोनट ऑयल भी ले सकते हैं। मैं रेकमेंड करूँगी कि आप हमेशा पैरों से शुरू करें। इस स्ट्रोक को कहते हैं Indian Milking, माने दूध धोते हैं उस तरह। ऊपर से नीचे की तरफ बिल्कुल ग्रेजुअल प्रेशर लेते हुए हम मसाज करेंगे। ध्यान रहे बच्चों की मांसपेशी बड़े नाजुक होते हैं, ज़्यादा प्रेशर की कोई ज़रूरत नहीं है। और फिर हम करेंगे Turn & Caress, यानी कि ट्विस्टिंग मोशन से इस तरह ऊपर से नीचे, नीचे की ऊपर जाएंगे। इस स्ट्रोक में हमें घुटने और एंकल्स का खास ख्याल रखना है। बच्चों की स्किन नाजुक होती है तो ज़्यादा ध्यान रखें कि स्किन ज़्यादा टेयर नहीं होनी चाहिए इस स्ट्रोक में। अब हम जाएंगे तलवों की मसाज की तरफ। इसे बिल्कुल नज़रअंदाज ना करें, यहाँ बहुत सारे सेंसरी पॉइंट्स होते हैं। इस स्ट्रोक को कहते हैं Fanning. बिल्कुल बस अंगूठों से इस तरह प्रेशर दे, फिर उंगलियों को रोल करें, मानो कि आप किसी दाने को रोल कर रहे हैं। अपने अंगूठे और इंडेक्स फिंगर के बीच बच्चे के पैरों की उंगलियों को इस तरह से बस दानों की तरह रोल करें। और उसके बाद करेंगे हम Swedish Milking, यानी reverse of Indian milking. Ankle से थाइस की तरफ, नीचे से ऊपर की तरफ इस तरह से मसाज करें। बिल्कुल हल्के हाथों से करना है आपको। इसी तरह हम दूसरे पैर की भी मसाज करेंगे, पर डेमोन्स्ट्रेशन के लिए हम अब बढ़ जाते हैं हाथों की तरफ। दोबारा तेल लिया, तेल केवल हाथ को ग्रीस करने जितना ही लेना है। और अब यहाँ पर भी हम करेंगे Indian Milking, माने कंधे से रिस्ट की तरफ बिल्कुल हल्के हाथों से ग्रेजुअली प्रेशर देते हुए आपको करना है। बच्चे के हाथ फोल्डेड हो, उंगलियां फोल्डेड हो तो ध्यान रहे कि उसे ज़्यादा फोर्स ना करें।
फिर करेंगे Turn & Caress. उंगलियों के बीच में इस तरह से हाथों को टर्न और करेस कीजिए। यहाँ पर भी स्किन ज़्यादा टेयर नहीं होनी चाहिए, इसका ध्यान रखना है। और फिर हथेलियों को इस तरह से, बस एक उंगली ही काफ़ी है, आप उसे रोल कीजिए। यहाँ भी बहुत सारे सेंसरी पॉइंट्स होते हैं। और जैसे कि पैरों में किया था, एक दाने को रोल करने की तरह इनकी उंगलियों को भी इस तरह से रोल कर रही है। फिर करेंगे Swedish Milking यानी रिवर्स Indian Milking. कलाई से कंधे की ओर इस तरह से ग्रेजुअली मालिश करें। इसी तरह से आपको दूसरे हाथ के लिए भी करना है, पर डेमोन्स्ट्रेशन के लिए हम पेट की तरफ बढ़ जाते हैं। दोबारा हाथों में तेल लिया और अब हम पसलियों के और अम्बिलिकस के बीच मसाज करेंगे इस तरह से। मान लो हम रेत को स्कूप कर रहे हैं, इसलिए इसे स्कूपिंग the sand या पैडल व्हील स्ट्रोक भी कहते हैं। जब ऊपर का हाथ नीचे को पहुंच जाए अम्बिलिकस तक, तब दूसरे हाथ से शुरू करें। प्रेशर का ख्याल रखें, बिल्कुल हल्का रहना चाहिए। इसे कहते हैं फुलिंग। दोनों अंगूठों से बाहर की तरफ जाए। अब करेंगे अराउंड the clock. दोनों उंगलियों से घड़ी की तरह पेट पर गोले बनाइए। अब कुछ first time parents, new parents umbilicus के पास कंफर्टेबल नहीं होते, तो आप इस तरह उसके ऊपर भी घड़ी के गोले बना सकते हो। 5 to 7 strokes काफ़ी है। यह है I love you massage, जिसमें एक आई, उल्टा एल और एक उल्टा यू बनाना है। ये काफ़ी मदर्स की फेवरेट स्ट्रोक है, जिसमें दो उंगलियों से एक आई बनाएंगे बाईं तरफ, फिर एक उल्टा एल बनाएंगे और दाहिनी तरफ से शुरू करते हुए एक उल्टा यू बनाएंगे इस तरह। ये पेट की आंतों के लिए है, डिसेंडिंग कोलोन, ट्रांसवर्स कोलोन और असेंडिंग कोलोन के लिए, जो लार्ज इंटेस्टाइन के पार्ट्स हैं। अब हम मूव करेंगे चेस्ट की तरफ। दोनों उंगलियों को सेंटर से शुरू करते हुए बाहर की तरफ जाए। इससे बच्चों के कई घंटे सोने के बाद जो शोल्डर्स में पेन होता है उसमें उनको आराम मिलता है। और इसके बाद करेंगे लव ऑफ हार्ट, यानी चेस्ट पर हार्ट्स बनाएं। अगर बेबी का साइज छोटा है तो आप सिंगल फिंगर से भी कर सकते हो।
अब हम बेबी को टर्न कर देते हैं। ध्यान रहे नवजात शिशु हेड होल्डिंग नहीं कर सकते, तो उनका नाक नहीं दबना चाहिए। जब आप श्योर हो कि बेबी कंफर्टेबल है इस पोजीशन में, तो दोबारा हाथों को ग्रीस करके बैक मसाज इस तरह से शुरू करेंगे। वर्टिकल स्ट्रोक्स यानी ऊपर से नीचे की तरफ हल्के हाथों से मसाज करेंगे। स्किन को कहीं पर भी रब नहीं करना है। फिर वर्टिकल के बाद करेंगे हॉरिजॉन्टल, शोल्डर्स पर और फिर बाकी पूरे बैक पर। इसे स्ट्रीमिंग भी कहते हैं, पर खैर स्ट्रोक्स के नामों से क्या, स्ट्रोक्स समझ में आए ये ज़्यादा ज़रूरी है। आप देख सकते हैं स्किन को ज़्यादा टेयर नहीं करना है, बिल्कुल हल्के हाथों से। अब उंगलियों के पैड से पीठ पर इस तरह से फटाफट मसाज करें। पेट्रीसाज कहते हैं क्योंकि इसमें पैड्स ऑफ फिंगर्स यूज़ किया जाता है। और लास्टली करेंगे कोमिंग, जैसे कि उंगलियों से अगर आप बालों को कंघी करते हैं उस तरह से पीठ पर करें। ये वाइब्रेशन जो फील है बच्चों को बहुत पसंद आती है। और फिर कानों के पीछे और नेक से लेके एक बैक का सिंगल स्ट्रोक। अब बच्चे को पलट लेंगे। ध्यान रहे आपके नेल्स कट हो। अब बच्चे को बताएंगे कि मसाज हो चुकी है, ढेर सारा प्यार देकर।
तो कैसी लगी आपको ये मसाज? I am sure आप ये कर पाएंगे। शुरुआत में don't be too hard on yourself. धीरे धीरे आप और आपका बेबी इस मसाज को बहुत एंजॉय करेगा, I am sure. अच्छा, ये भी तो जानना जरूरी है कि आप इस मसाज को क्यों सीख रहे हैं, मसाज करना क्यों जरूरी है। इसके तो बहुत सारे फायदे हैं, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको 3 फायदे बताना चाहती हूँ। फर्स्ट की ये एक बहुत ही अच्छा सोर्स है अपनी बेबी के साथ बॉन्ड करने का। ये वो एक्स्ट्रा क्वालिटी टाइम है आप दोनों के साथ, आप दोनों के लिए, जहां आप एक दूसरे को जान सकते हो। दूसरा, ये बच्चे के मोटर और सेंसरी सिस्टम को स्टिमुलेट करने के लिए बहुत ही अच्छा है, और स्पेशली उन बच्चों के लिए जिन्हें डाउन सिंड्रोम है और डेवलपमेंटल प्रॉब्लम्स है। और साथ ही इससे ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है और बच्चे की मांसपेशी जो घंटे सोने के बाद जो अकड़ जाती है वो रिलैक्स हो जाती है। इससे बच्चा और भी कंफर्टेबली सो पाता है। थर्ड है कि बहुत सारे रिसर्च आर्टिकल्स और इवन एक BBC news report का ये कहना है कि मसाज देने से मदर्स पोस्टपार्टम डिप्रेशन से भी उभर सकती हैं। PPD एक कंडीशन है जो मदर्स डिलीवरी के बाद फेस करती हैं, जहां पर वो डिप्रेशन में चली जाती हैं। तो मसाज देने से उस डिप्रेशन से बाहर आने में बहुत मदद होती है। बच्चे की मसाज शुरू करने से पहले 3 चीजें बहुत जरूरी हैं। पहला, बच्चे की परमिशन। इसे कोई सीरियसली नहीं लेता, पर यह बहुत जरूरी है। सेकंड है आपका गुड मूड। आपका मूड अच्छा होना चाहिए, क्योंकि बच्चे बहुत सेंसिटिव होते हैं। तो अगर आपका मूड अच्छा नहीं है तो बच्चा उसे सेंस बहुत इजीली कर लेगा और वो मसाज को बिल्कुल एंजॉय नहीं करेगा। Third, hand hygiene. Hand hygiene में जो भी मालिश कर रहा है उसके नेल्स कट होने चाहिए। मालिश शुरू करने से पहले उनके हाथों को साबुन से अच्छे साफ धोना चाहिए। और थर्ड, मैं एडवाइस करूंगी ज्वेलरी को अवॉइड कीजिए। कई पेरेंट्स पूछते हैं कि कब मसाज करनी है, तो सबसे पहले कि कब से शुरू करें, तो पैदा होने के अगले ही दिन से आप मसाज शुरू कर सकते हो। कब तक मसाज करनी है, तो पहले 6 महीने मैं एडवाइस करूंगी कि सुबह और शाम दोनों टाइम मसाज कीजिए। उसके बाद आप दिन में एक बार भी कर सकते हो। और टाइमिंग दिन में कब, तो प्रेफरेबल होगा कि बच्चे के फीड के आधे घंटे या 40 मिनट बाद ही आप उसको मसाज के लिए लीजिए। I hope आपके ऑलमोस्ट सभी सवालों को मैंने एड्रेस किया है इस वीडियो में, पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज छूट जाती है जो काफी नए पेरेंट्स को स्ट्रेस कर देती है। जब बच्चों में गैस हो जाती है, कोलिक हो जाता है, कॉन्स्टिपेशन हो जाता है, बच्चे पेट दर्द की वजह से घंटों रोते हैं, रात को सो भी नहीं पाते, इससे न्यू पेरेंट्स स्पेशली बहुत स्ट्रेस हो जाते हैं। तो ऐसे में कैसे मसाज की जाए, कोलिक की मसाज कैसे करनी है, अगर आप चाहते हो कि the surgeon family इस पर कोई एक वीडियो बनाए तो आप प्लीज कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताइए। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लग रहा है, आप अब तक देख रहे हो तो I am sure आपको पसंद भी आ रहा है, तो प्लीज लाइक जरूर कीजिए और SUBSCRIBE कीजिए अगर अब तक आपने नहीं किया है। और हाँ, वो बेल जरूर, वो घंटी जरूर दबाइएगा ताकि एवरी फ्राइडे या जब भी हमारा नेक्स्ट वीडियो रिलीज हो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तब तक के लिए take care and give our super love to your little one.